नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं लहसुन के भाव भविष्य के बारे में। जनवरी 2023 में लहसुन का भाव क्या देखने को मिल सकता है, क्या तेजी मंदी रह सकती है? जो किसान भाई इस वर्ष लहसुन की खेती कर रहे हैं, क्या उनको जनवरी शुरुआत से ही अच्छा भाव देखने को मिलेगा या फिर नहीं? इस वीडियो के माध्यम से कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपके साथ में शेयर करने वाले हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगी आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। और जो किसान भाई हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम पधारे हैं तो उन सभी किसानों से मेरा अनुरोध रहेगा कि आप हमारे चैनल को सबसे पहले नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी कोई नई जानकारी इस चैनल पर आए तो आप उस जानकारी को सबसे पहले देख पाएँ। चलिए बात करते हैं लहसुन के भाव के बारे में। तो सबसे पहले बात करेंगे वर्तमान भाव के बारे में। तो पिछले एक दो सालों से लहसुन का भाव अच्छा नहीं मिल पा रहा है और लहसुन का भाव अच्छा नहीं मिलने की वजह से बहुत सारे किसान भाई लहसुन की खेती इस वर्ष नहीं कर रहे हैं। लेकिन वहीं कुछ किसान भाई ऐसे हैं जो एक उम्मीद लगाकर बैठे हैं कि आने वाले वर्ष 2023 में हमें लहसुन का भाव अच्छा मिलेगा और इसी उम्मीद के आधार पर ज़्यादातर किसान भाई इस वर्ष भी लहसुन की खेती कर रहे हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि क्या जो किसान भाई इस वर्ष लहसुन की फसल लगा रहे हैं उनको आने वाले वर्ष में अच्छा भाव मिलेगा या फिर इस वर्ष की तरह लहसुन का भाव बहुत ही कम देखने को मिलेगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। किसान भाइयों, लहसुन का भाव हमें अच्छा नहीं मिल रहा है, इसके पीछे भी बहुत सारे कारण हैं। जैसे कि पहला कारण है लहसुन का निर्यात। अगर लहसुन का निर्यात विदेशों में होता है तो हमें लहसुन का भाव काफ़ी शानदार देखने को मिलेगा, क्योंकि पिछले सालों जब लहसुन का भाव बढ़िया मिलता था तो उस टाइम पर लगभग हम आठ से दस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक लहसुन को बाज़ार में बेचते थे। लेकिन पिछले एक दो सालों से कुछ कंडीशन ऐसी हो चुकी है कि लहसुन को पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल, हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के भाव में किसानों को देना पड़ रहा है। तो आइए बात करें अगर 2023 की, तो इस वर्ष सबसे मुख्य जो कारण रहे, रहेगा वो ये है कि इस वर्ष बहुत ही कम किसान भाई लहसुन की खेती कर रहे हैं और जो किसान भाई लहसुन की खेती कर रहे हैं वो भी बहुत ही कम ज़मीन के अंदर लहसुन की खेती कर रहे हैं। इस कारण से अगर देखा जाए तो आने वाले वर्ष 2023 में जो लहसुन का प्रोडक्शन होगा, उत्पादन होगा, वो बहुत ही कम रहेगा। इस वजह से लहसुन की डिमांड 2023 में बढ़ सकती है और हमें लहसुन के भाव में सुधार देखने को मिल सकता है।
हालांकि जब लहसुन मार्केट में शुरुआत में आने लगता है तो उस टाइम पर lahsun ka bhav तीन हज़ार से लेकर छः हज़ार, सात हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक हमें देखने को मिल जाता है। तो अगर आप सही तरीके से खेती करते हैं और अच्छा भाव अगर आपको प्राप्त करना है तो जब आप लहसुन की हार्वेस्टिंग करें तो उसी समय से आप जैसा कि वीडियो में देख पा रहे हैं इस प्रकार से बॉक्स क्वालिटी में लहसुन की अलग-अलग वेराइटियाँ बनाएं, जिससे कि आपको मार्केट में अच्छा भाव मिले। क्योंकि ज़्यादातर किसान भाई लापरवाही करते हैं और सभी लहसुन को, चाहे वह बड़ा लहसुन हो छोटा लहसुन हो, सभी को एक साथ में मिक्स करके व्यापारी को दिखाते हैं। इस वजह से उनका भाव बहुत ही डाउन मिलता है। अगर आप लहसुन की अलग-अलग क्वांटिटी, अलग-अलग वैरायटी बनाते हैं तो उससे आपको अलग-अलग वैरायटी के आधार पर अच्छा और कम भाव मिल सकता है। अगर सीधे-सीधे शब्दों में बात करें कि आने वाले वर्ष में हमें भाव मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, तो देखिए किसान भाइयों, सभी की उम्मीद यही है कि हमें वर्ष 2023 में अच्छा भाव मिल सकता है। और सबसे बड़ा जो कारण रहेगा वो चुनाव रहेगा, क्योंकि इस वर्ष चुनाव भी आ रहे हैं, चुनाव आने वाले हैं, तो चुनाव की वजह से लहसुन के भाव निर्यात पर कुछ असर पड़ सकता है। साथ ही साथ सरकार इसमें कुछ बड़े निर्णय भी ले सकती है, तो हो सकता है लहसुन के भाव हमें अच्छे देखने को मिल जाएं। लेकिन आप किसी भी तौर पर इस चैनल या फिर इस वीडियो पर निर्भर ना रहें, क्योंकि हम केवल अनुमान लगा सकते हैं आगे क्या होने वाला है, क्या हो सकता है, इसके बारे में कोई भी कुछ नहीं कह सकता है। तो आप अपनी फसल के क्रय विक्रय, खरीदी बेचने या फिर उसकी खेती करने का निर्णय अपने विवेक के आधार पर ही लेवें। वीडियो में बस इतनी ही जानकारी थी। उम्मीद करूंगा वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।